ये हम क्या जाने जाना है कहाँ ये हम क्या जाने ये जाना है कहाँ।
हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग सेफ होंगे। एंड आज हम पढ़ने वाले होंगे यार Political Parties. बड़ा ही आसान चैप्टर है, बड़ा ही सरल सा चैप्टर है, ठीक है। इसमें कोई भी चिंता करने वाली हमको बात नहीं है, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। You should basically read it once. आप बुक से भी एक बार इसको पढ़ रहे होंगे, लेकिन आज हम लोग पूरी वाइब के साथ में इस चैप्टर को समाप्त कर रहे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। What is a political party? A political party is a group of people who come together to contest election. अब यहाँ पर ग्रुप पर मार्क करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? अब आगे पढ़ लेते हैं। To contest election and hold power in the government. तो बेसिकली यार कोई भी Political Party किसी एक इंसान से नहीं बनती है, कोई भी Political Party कोई एक इंसान रिप्रेजेंट नहीं कर रहा होता। It is a group of people. कुछ एक आइडिया, कुछ एक बिलीफ को फॉलो करने वाले लोग जो हैं वो साथ जुड़कर जो है एक पार्टी बना रहे होते हैं। उसके बाद में दे कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, यानी कि वो इलेक्शंस में लड़ रहे होते हैं और जो पार्टी जीती है वो गवर्नमेंट बना रही होती है। क्या ये वाइब हमको आ रही है? ये चीज़ तो हम पहले से ही जानते हैं। अच्छा great. It is the most visible institution in the democracy. और ये आपकी बुक के अंदर भी दिया हुआ है कि अगर आप किसी काफ़ी रूरल एरिया में जाते हो, ठीक है, तो वहां पर अगर आप ये हैवी हैवी वर्ड्स जो होते हैं ना, कॉन्स्टिट्यूशन, डेमोक्रेसी, अगर ये ऐसे हैवी हैवी वर्ड्स की बात करते हो तो शायद इतनी नॉलेज ना हो, लेकिन जब आप बात करेंगे किसी पार्टी की या फिर किसी लीडर की, तो हाँ यार सबको पता होता है उसके बारे में, ठीक है। तो ये इतना बड़ा इंपैक्ट छोड़ती है, है कि नहीं? अरे क्या बात है, ग्रेट। अब हम बात करने वाले हैं कंपोनेंट्स ऑफ Political Parties. हमने बात कर ली Political Party क्या होती है, भाई साहब ग्रुप ऑफ पीपल जो कि साथ आते हैं, ठीक है, दे कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, यानी कि वो इलेक्शंस में लड़ रहे होते हैं और उसके बाद में फिर गवर्नमेंट बन रही होती है। अब Political Party के कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, जैसे कि मान लो कि मैं मार्केट से एक कार लेकर आया, ठीक है, खेलने वाली कार, तो उस कार के कंपोनेंट्स क्या क्या है। सिमिलरली इस Political Party के कंपोनेंट्स क्या क्या है। सबसे पहले तो है लीडर्स, जो कि हमको फ्रंट लेवल पर दिख रहे होते हैं ना, ठीक है, जो कि हमको विजिबल होते हैं, वो सारे होते हैं लीडर्स, ठीक है, वो उस पार्टी के लीडर्स होते हैं जो कि हमको सामने दिख रहे होते हैं, ठीक है, ग्रेट। लेकिन हमको एक चीज़ पता है कि कोई भी कंपनी या फिर कोई भी ब्रांड किसी एक इंसान से नहीं चलता, उसकी टीम का उसमें हाथ होता है। सिमिलरली Political Parties के अंदर भी बहुत सारे एक्टिव मेंबर्स होते हैं जो कि शायद सामने तो विजिबल ना हो, लेकिन पीछे बैक एंड में बहुत सारे काम चल रहे होते हैं, ठीक है, और वो बहुत सारे काम जो है वो ये एक्टिव मेंबर्स कर रहे होते हैं, है कि नहीं? ग्रेट। तो बेसिकली जैसे कि हमने बात की, अगेन Political Party किसी एक लीडर से नहीं बन रही है, किसी एक इंसान से नहीं बन रही है, ग्रुप ऑफ पीपल से बन रही है। तो उनमें से कुछ जो है वो लीडर्स हैं जो कि आपको फ्रंट एंड पर दिख रहे होते हैं, कुछ जो है वो एक्टिव मेंबर्स है जो कि पीछे जो भी बैक एंड में काम चल रहे होते हैं वो संभाल रहे होते हैं, और तीसरे होते हैं फॉलोअर्स, यानी कि वो लोग बेसिकली जो कि उस पार्टी को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, या फिर जो आइडिया या फिर जो बिलीफ है उस पार्टी का उसको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, ग्रेट। तो ये होते हैं कंपोनेंट्स ऑफ Political Parties. पहले होते हैं लीडर्स, दूसरा एक्टिव मेंबर्स और तीसरे फॉलोअर्स। लीडर्स में वो जो लोग हमको सामने विजिबल हैं, दिख रहे हैं, एक्टिव मेंबर्स वो जो कि उसी पार्टी का पार्ट है लेकिन वो इतने विजिबल नहीं है, या फिर जो कि पीछे रहकर जो बहुत सारे काम है वो संभाल रहे होते हैं, और तीसरे होते हैं फॉलोअर्स जो कि उस पार्टी को फॉलो कर रहे होते हैं, ठीक है। हम बोलते हैं ना कि यार बेसिकली एक एग्जांपल देता हूँ कि यार आ, हम किसी सेलिब्रिटी के फॉलोअर हैं, ठीक है, हम किसी इन्फ्लुएंसर के फॉलोअर हैं, है कि नहीं, ग्रेट। तो we are basically following what we are basically following that person, या फिर we are basically following the belief और द आइडिया that he has, या फिर उनका इन्फ्लुएंस काफ़ी तगड़ा है, है कि नहीं, क्या बात है, ग्रेट। अब हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ Political Parties की, ठीक है, अरे क्या बात है, ग्रेट। तो सबसे पहला कॉन्टेस्ट इलेक्शंस है कि नहीं, दूसरा है play decisive role in making law, समझा रहा हूं मैं। तीसरा है provide access to government, basically तीसरा ये है put forward different policies and governments, and चौथा है provide access to government schemes and policies. अब एक Political party का फंक्शन क्या होता है, उनके फंक्शंस क्या होते हैं, टू बी मोर प्रिसाइज। सबसे पहले तो कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, बहुत ही बेसिक लेवल पर, ग्राउंड लेवल पर हम जानते हैं कि जो Political parties होती हैं दे कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, यार वो इलेक्शंस में लड़ रहे होते हैं, ठीक है, और फिर जो भी जीतती है वो बेसिकली गवर्नमेंट बना रही होती है, ठीक है। तो हमें पता है कि Political parties कॉन्टेस्ट इलेक्शंस। दूसरा, play decisive role in making laws. अब जैसी भाई पार्टी जीत गई, ठीक है, तो फिर काम क्या है, फिर गवर्नमेंट बनेगी ना, तो गवर्नमेंट लॉज बनाएगी, है कि नहीं, ग्रेट। तो they play a decisive role in making laws, क्योंकि अल्टीमेटली जो पार्टी जीतेगी, ठीक है, it will be forming the government. ओहो क्या बात है। तीसरा है यार put forward different policies and programmes. सोचो कि अगर कोई पर्टिकुलर पार्टी को कोई इंसान वोट कर रहा है तो वो किस बेसिस पे करेगा, है ना। मान लो कि हम घर खरीदने जा रहे हैं तो हम जो फैसिलिटीज, जो एमिनिटीज वहां पर दी जा रही हैं, या फिर अगर कार खरीदने जा रहे हैं तो जो फैसिलिटीज हमको मिल रही है उस अकॉर्डिंग अपनी कार चूज करेंगे। सिमिलरली कोई इंसान एक पार्टी को क्यों वोट करेगा, जब उसे पता चले कि उस पार्टी का एजेंडा क्या है, उसकी पॉलिसीज क्या है, ठीक है, वो क्या क्या प्रोग्राम्स लेकर आई हैं और वो क्या क्या बदलाव लाना चाहती हैं, उस अकॉर्डिंग जो है वो लोग वोट करते हैं। तो भाई Political parties को प्रेजेंट करना पड़ेगा ना कि यार हमारा ये ये प्लान है, हमारा ये ये विजन है, है कि नहीं, क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, और चौथा भाई जो गवर्नमेंट स्कीम्स होती है और जो पॉलिसीज होती है उन तक एक्सेस हमको कौन पहुंचा के देगा, Political parties, ठीक है, ग्रेट। तो यार देखो, to be very quick in this, ये जो फंक्शन है Political parties के, एट द एंड अगर हम देख सकते हैं, सबसे पहला कॉन्टेस्ट इलेक्शंस, दूसरा हमारा यार play decisive role in making laws, अगर कोई पार्टी जीतती है तो फिर गवर्नमेंट बन रही होती है, ठीक है। तीसरा put forward different policies and programmes, भाई कैसे वोट करेंगे, क्यों वोट करेंगे, आपकी पॉलिसीज क्या है वो। और नेक्स्ट जो है हमारा provides access to government schemes and policies, तो जो गवर्नमेंट स्कीम्स और पॉलिसीज होती हैं उन तक एक्सेस पहुंचाने का काम। आगे बढ़ते हैं, अच्छा, और आगे बात करते हैं पार्टी शेप पब्लिक ओपिनियन, ठीक है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। पार्टी, चलो मैं समझाता हूँ आगे, लेकिन हम आगे और पॉइंट्स की बात करते हैं, ठीक है। Parties form and run the government, ये पॉइंट हमने यहाँ पर देखा यार, ठीक है, ये पॉइंट हमने यहाँ पर देखा कि जब कोई पार्टी जीतती है, ठीक है, तो it will form the government और फिर गवर्नमेंट चला रही होगी, है कि नहीं, ग्रेट, अमेजिंग। अब पार्टी शेप पब्लिक ओपिनियन मतलब यार सोचो, मतलब पार्टीज का ना ऐसा एक आ, कोई ना कोई आइडिया होता है, कोई ना कोई बिलीफ होता है, ठीक है, और बहुत सारे लोग जो है उस बिलीफ को मान रहे होते हैं, उस आइडिया को मान रहे होते हैं, तो at the end party shape public opinion, ठीक है, ग्रेट। अभी किसी का विजन कुछ और है, किसी का विजन कुछ और है, क्योंकि हमें पता है कि बहुत सारी पार्टीज हैं, ठीक है, तो जो विजन है, और अगर मान लो कोई एक इंसान इस विजन को फॉलो करता है, ठीक है, तो basically parties they shape public opinion, है कि नहीं, अरे क्या बात है, great. Losing party plays the role of opposition. अब सोचो जरा, हमने बात की थी पावर शेयरिंग की, है कि नहीं, उसके अंदर हमने बात की थी कि जो लूजिंग पार्टी होती है, ठीक है, जो लूजिंग पार्टी होती है यार, फिर उसका क्या इंपॉर्टेंस रह जाएगा, है उसका क्या इंपॉर्टेंस रह जाएगा? तो जो लूजिंग पार्टी होती है it plays the role of opposition, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट जो भी चीज़ें लेकर आ रही है, मान लो कि उसमें से कुछ चीज़ ऐसी है जो कि शायद गलत हो, तो उसे क्रॉस क्वेश्चन करने के लिए कोई ना कोई होना चाहिए, ठीक है। उस पर्टिकुलर लॉ को, जो जो भी चीज़ हो, उस पर्टिकुलर चीज़ को क्रॉस क्वेश्चन करने के लिए कोई ना कोई होनी चाहिए, और वो काम जो है वो लूजिंग पार्टी प्ले कर रही होती है, यानी कि अपोजिशन प्ले कर रहा होता है, ठीक है। अपोजिशन पार्टी जो है वो क्वेश्चन कर रही होती है किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर चीज़ को क्वेश्चन करने बैठ जाएंगे, लेकिन हाँ जो चीज़ गलत लग रही है हाँ उस पर क्वेश्चन उठ सकते हैं, है कि नहीं? ग्रेट। अब हम बात करते हैं कि भाई ज़रूरत क्या है Political parties की। यार हमने सारी दुनिया भर की बातें कर ली कि Political parties क्या हैं, उनके फंक्शंस क्या है, वो क्या कर रही होती है, क्या नहीं कर रही होती है, लेकिन भाई साहब ज़रूरत क्या है, नेसेसिटी क्या है, ये तो मुझे बताओ। अब नेसेसिटीज की बात करते हैं, ठीक है। यार चैप्टर को ऐसे मत समझो कि मतलब सिर्फ पढ़ना है, फील लेके समझो ना, वाइब लेके समझो, है क्या नेसेसिटी है। मान लिया Political parties है, सब कुछ कर रही होती है, लेकिन नेसेसिटी क्या है, ज़रूरत क्या है, है? हमें पूछ रहे होता है ना घर में, बेटा कोई ये चीज़ अगर तेरे को लेनी है तो इस चीज़ की क्या ज़रूरत है, है? कोई ज़रूरत है? तो अब हम ज़रूरतों की बात करते हैं, ठीक है। <laughs> क्या बात है, great, amazing. We can understand the necessity of political parties by imagining a situation without parties. कोई भी चीज़ जब हमारे पास नहीं होगी तब क्या इंपैक्ट होगा, उसके थ्रू हमें पता चलता है कि उस चीज़ का महत्व क्या है। जैसे कि खाना, जैसे कि पानी, ठीक है। इमेजिन करो, इमेजिन करो एक ऐसी लाइफ जहां पर खाना या फिर पानी नहीं है, ठीक है। तो फिर हम वो इमेजिनेशन के थ्रू ही समझ पाएंगे कि हाँ खाने का और पानी का कितना इंपॉर्टेंस है। सिमिलरली हम एक ऐसी सिचुएशन को इमेजिन करते हैं, एक ऐसी सिचुएशन को इमेजिन करते हैं जहां पर Political parties नहीं होंगी, ठीक है, ग्रेट। अब जब Political parties नहीं होंगी तो ग्रुप ऑफ पीपल नहीं होगा, यानी कि कोई एक ही कैंडिडेट होगा। अरे शाबाश, क्या बात है। तो every candidate in the elections will be independent, ठीक है। यार कोई भी कैंडिडेट जो होगा ना वो इंडिपेंडेंटली इलेक्शन में खड़ा हो रहा होगा, है कि नहीं, क्या बात है, ग्रेट, ओके। फिर कोई भी यूनिफॉर्म डिसीजन नहीं होगा, है, कोई भी यूनिफॉर्म डिसीजन नहीं होगा, क्योंकि सोचो यार कि हर अलग अलग जगह से एक एक रिप्रेजेंटेटिव उठ उठ के आ रहा होगा, तो कोई एक यूनिफॉर्म डिसीजन नहीं बन पाएगा ना। किसी का आइडिया कुछ और है, किसी का बिलीफ कुछ और है, कोई कुछ और मानता है, कोई कुछ और मानता है। तो इसमें ग्रुप नहीं है, इसमें सिर्फ एक एक इंसान ही है। मतलब ये तो बहुत बड़ा काम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब इंडिया कोई छोटा मोटा देश नहीं है, है? इंडिया में इतनी सारी पॉपुलेशन है और सिर्फ एक एक रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू वो चीज़ को केटर करना इज नॉट पॉसिबल. नेक्स्ट बात करते हैं, accountability would be limited to constituent assembly. भाई साहब जहां से वो बंदा, जहां से वो कैंडिडेट जो है वो खड़ा हुआ है, ठीक है, जहां से वो इलेक्शन लड़ रहा है, वो सिर्फ वहीं के बारे में सोचेगा, वो सिर्फ उतने एरिया के बारे में सोचेगा, ठीक है, वो सिर्फ उतने एरिया के बारे में सोचेगा, तो उसको आंसर सिर्फ उस लेवल पर देना है। फिर नेशनल लेवल का क्या? No one would be responsible to look after the country. जो जहां से इलेक्शन लड़ रहा है वो सिर्फ वहां के एरिया की बात कर रहा होगा, फिर वहां के एरिया की जो है वो चीज़ें देख रहा होगा। नेशनल लेवल पर क्या? हमको सिर्फ सिर्फ एरिया या फिर एक सिटी या फिर एक स्टेट की बात थोड़ी ना करनी है, हमें तो पूरे देश की बात करनी है। तो फिर no one would be responsible to look after the country, पूरे देश की तरफ देखने के लिए कौन रहेगा? इसलिए पार्टी जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि पार्टी कोई एक इंसान नहीं है, पार्टी लोगों से बनती है, ठीक है। और जब एक ग्रुप होता है ना तो चीज़ें आसान हो जाती हैं, है कि नहीं? क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, क्या है ये बेसिकली और समझते हैं। Representative democracies, different views of society can be represented by single agency. मान लो कि अलग अलग सोच है या फिर अलग अलग व्यूज हैं, ठीक है। हो सकता है कि मान लो किसी एक ग्रुप, कुछ कुछ ग्रुप ऑफ पीपल मानते हैं कि ए चीज़ होनी चाहिए, है, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल मानते हैं कि बी चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो अलग अलग व्यूज़ हैं, ठीक है। अब इन अलग अलग व्यूज़ को रिप्रेजेंट कैसे किया जाए नेशनल लेवल पे, है, इन अलग अलग व्यूज़ को रिप्रेजेंट कैसे किया जाएगा नेशनल लेवल पे, ठीक है। तो जो डिफरेंट व्यूज़ होते हैं सोसाइटी के, जो भी व्यूज़ होते हैं वो कोई एक सिंगल एजेंसी या फिर हम बोलते हैं ना जैसे कि, कि यार वो सारे के सारे व्यूज़ जो हैं वो पार्टी रिप्रेजेंट कर रही होगी, है कि नहीं? क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, responsible government can be form. जब यार सोचो कि जब इतने सारे प्रोसेस के बाद में, इतने सारे आइडियाज़, बिलीव्स, पॉलिसीज, प्रोग्राम्स देखने के बाद में जब वोट वोट होता है, जब सारी चीज़ें हो रही होती है, तो यार एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनेगी। क्यों? क्योंकि बहुत सारी प्रोसेस है यहाँ पर, ठीक है। कोई भी ऐसे ही नहीं जीतेगा, कोई भी ऐसे ही नहीं जीत जाएगा, है कि नहीं? ग्रेट। और उसके बाद में ये ग्रुप ऑफ पीपल है, कोई एक अकेला इंसान नहीं है। Next, large society need representation and does represented represented through political parties. यार हम एक बहुत ही बड़ी सोसाइटी में रह रहे हैं, ठीक है, पाँच, पचास हज़ार, दो हज़ार लोगों का सवाल नहीं है, यहाँ पर करोड़ों लोगों का सवाल है, ठीक है। तो एक लार्ज सोसाइटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें ग्रुप्स चाहिए, मतलब हमें बेसिकली देखा जाए तो कोई ना कोई चाहिए जो कि इस पर्टिकुलर ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा हो या फिर इस पर्टिकुलर ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा हो, है कि नहीं? अरे क्या बात है, ग्रेट। तो घुमा फिरा के बात यही है कि भाई रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, ठीक है। अरे क्या बात है, ग्रेट। अभी बात करते हैं कि how many party should we have. भाई एक पार्टी सिस्टम हो जिसमें सिर्फ एक ही पार्टी हो, या फिर दो पार्टी सिस्टम होना चाहिए जिसमें सिर्फ दो ही पार्टीज हो, या फिर मल्टी पार्टी सिस्टम हो जिसमें बहुत सारी पार्टीज हो, ठीक है। तो हमें कितने पार्टीज की जरूरत है ये कैसे पता लगाएंगे? तो अभी हम ये एग्जाम्पल्स के थ्रू पता लगा रहे होंगे, ठीक है, ग्रेट। वन पार्टी सिस्टम की बात करते हैं। वन पार्टी सिस्टम बेसिकली क्या है? One party, only one party is allowed to control and run the government, यानी कि सिर्फ एक ही पार्टी होती है, ठीक है, सिर्फ एक ही पार्टी होती है और वही सालों साल जो है वो गवर्नमेंट चला रही होती है, ठीक है। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस है, वन पार्टी मतलब सिर्फ एक ही पार्टी। एग्जाम्पल चाइना। क्या ये डेमोक्रेटिक ऑप्शन है? नहीं, क्योंकि डेमोक्रेसी में भाई आपको कोई ऑप्शन, कोई यहाँ पर तो कोई चूज करने के लिए ऑप्शन ही नहीं है ना, आपको घुमा फिरा के एक ही पार्टी दिख रही है सामने, है कि नहीं? ग्रेट। तो ये डेमोक्रेटिक ऑप्शन तो नहीं है। एग्जाम्पल है चाइना, है कि नहीं? क्या बात है, amazing, great. Two party system की बात करते हैं भाई, chances of winning is between two main parties. अभी जब टू पार्टी सिस्टम मैं बोल रहा हूं तो यहां पर ऑफकोर्स यार दो पार्टियों के बीच में इलेक्शंस हो रहे होंगे, है क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। इसका एक बहुत एग्जाम्पल क्या है, USA and the United Kingdom are two party system. क्यों? क्योंकि वहां पर chances of winning is between two main parties. यार ये बहुत ही आसान टॉपिक है आपकी political parties इस चैप्टर का, ठीक है। Chances of winning is between two parties. अच्छा, मल्टी पार्टी सिस्टम जैसे कि इंडिया में है multi party system, more than two parties compete for power, ठीक है, more than two party parties compete for power, ये तो हमको पता है।
Coalition government is observed. हम देख सकते हैं कि कोएलिशन गवर्नमेंट जो है वो हम देख, हमने पढ़ा था ना कोएलिशन गवर्नमेंट क्या होता है कि जब किसी एक पार्टी को मेजोरिटी वोट्स नहीं मिल रहे होते हैं तो फिर एक अलायंस बनता है और एक अलायंस बनता है और जो गवर्नमेंट बन रही होती है उसको हम कह रहे होते हैं कोएलिशन गवर्नमेंट, ठीक है। इंडिया के अंदर हम देख सकते हैं एनडीए और यूपीए, ठीक है, एनडीए और यूपीए, ओके, क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। आगे बढ़ते हैं। अब कौन सा बेटर है भैया? आपने वन पार्टी बता दिया, आपने टू पार्टी बता दिया, आपने मल्टी पार्टी भी बता दिया है। वन पार्टी के अंदर सिर्फ एक पार्टी होती है, टू पार्टी के अंदर दो पार्टीज होती है, मल्टी पार्टी के अंदर बहुत सारी पार्टीज होती है, लेकिन बेटर कौन सा है, अच्छा कौन सा है, लोगों के लिए बेस्ट कौन सा है? मैंने कहा यार यह डिसाइड नहीं किया जा सकता इतने आसानी तरीके से कि भाई इस कंट्री में ये होगी, इस कंट्री में वो होगी, नहीं। Party system is not something any country can choose, it evolves over a long time. यार एक लॉन्ग प्रोसेस होती है। क्यों? Depending on the nature of the society, its social and regional divisions, its, its history of politics and its system of elections. यार किसी भी कंट्री में कितने पार्टी का सिस्टम होगा, it depends upon the type of composition that country has, है कि नहीं? हो सकता है कि किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा यू नो जो वहाँ पर जो जो कॉम्पोजिशन है, किसी कोई कोई बेसिकली किसी और सोसाइटी का हो, या फिर बेसिकली यार ऐसा है कि जो भी सोशल डिविजन्स हैं कंट्री के अंदर, ठीक है, उस पर ये चीज़ बहुत डिपेंड करती है। या फिर आपकी कंट्री का पॉलिटिक्स की हिस्ट्री क्या रह चुकी है, पहले क्या क्या हो चुका है, पहले क्या क्या हुआ था, ये चीज़ भी बहुत इन्फ्लुएंस कर रही होती है, ठीक है। तो कोई ऐसा कोई चूज नहीं कर सकती कंट्री, वो डिपेंड करता है कि वहाँ की नीड्स क्या है, ठीक है, और उन नीड्स को केटर कैसे किया जाए, है कि नहीं। तो यार ऐसे चूज नहीं किया जाता कि नहीं चलो आज मैं मल्टी पार्टी सिस्टम अब इंप्लीमेंट करने जा रहा हूँ, या फिर आज मैं टू पार्टी सिस्टम जो है वो इंप्लीमेंट करने जा रहा हूँ। नहीं यार, ऐसा नहीं हो रहा होता। वो डिपेंड करता है कि कंट्री के अंदर, ये हमने देखा ना, society, what is the nature of society है, its social, its regional divisions, politics की हिस्ट्री क्या रह चुकी है, इन सारी चीज़ों पर भी ये सारी चीज़ें डिपेंड कर रही होती है, है कि नहीं? अरे क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। ऑल राइट, तो अभी हम बात करने वाले हैं नेशनल पार्टीज की, और यहाँ से आप जो भी पढ़ रहे होंगे वो सारा Political parties के रिगार्डिंग ही पढ़ रहे होंगे, है कि नहीं? अमेजिंग, क्या बात है, ग्रेट। भैया ये क्या लिखा हुआ है? मैंने कहा एक एक करके समझते हैं, एक एक करके समझते हैं, फिर हमको समझ में आ जाएगा कि क्या लिखा हुआ है। Every party needs to be registered with election commission. भाई साहब ये जो यहाँ पर ऊपर नेशनल पार्टीज लिखा हुआ है, ठीक है, इसके बारे में अभी हम लोग समझने वाले हैं, है कि नहीं? ग्रेट। बेसिकली यार नेशनल पार्टी जो होती है ना, नेशनल पार्टी जो होती है उसको इलेक्शन कमीशन के साथ में रजिस्टर होना पड़ता है, ठीक है, उसको इलेक्शन कमीशन के अंदर जो है वो रजिस्टर होना पड़ता है। ये ईसी मींस इलेक्शन कमीशन है ना, ईसी मींस इलेक्शन कमीशन, ठीक है, ग्रेट, ओके, क्या बात है। अच्छा भाई और क्या आगे क्या, while the commission treats, जो इलेक्शन कमीशन होता है, it treats all the parties equally, जितनी भी पार्टीज हैं कमीशन उनको इक्वली ट्रीट करता है, लेकिन special facilities are given to large and established parties, ठीक है।
अब बेसिकली एक नेशनल पार्टी होने के, होने के लिए क्या आपको पहली बात तो इलेक्शन कमीशन के साथ में रजिस्टर होना पड़ेगा, है कि नहीं? ग्रेट। हम बोलते हैं ना कि अगर आपको इस ऐप का या फिर अगर आपको इस, अ, इस ऑफर का पार्ट होना है तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, है कि नहीं? टीवी पर बहुत सारी ऐड जाती है। अच्छा great, amazing. While the commission treats all parties equally, it offers some special facilities to large and established parties. यानी कि भाई साहब सबको जो है वो सारी पार्टीज जो है उनको इलेक्शन कमीशन जो है वो इक्वली ट्रीट करता है, लेकिन जो एस्टैब्लिश्ड पार्टीज हैं, ठीक है, उनको थोड़ी सी ज़्यादा फैसिलिटीज मिलती हैं। कैसे? देखो ज़रा, these parties are given a unique symbol, इन्हें एक यूनिक सिंबल मिलता है। और हमने बुक के अंदर देख रखा है कि हमारी बुक के अंदर कितनी सारी पार्टीज के कितने सारे सिंबल्स हैं, है कि नहीं? क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, इसी के साथ साथ इन पार्टीज को रिकॉग्नाइज्ड Political Parties भी कहा जाता है, ठीक है। These parties are called recognised political parties. अब रिकॉग्नाइज्ड इस शब्द का क्यों उपयोग किया गया है? मैंने कहा यार ये तो काफी बेसिक सी चीज है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। रिकॉग्नाइज्ड का क्या मतलब है? हम बोलते हैं this guy is a recognised businessman, this guy is a recognised entrepreneur. तो रिकॉग्नाइज्ड क्यों? क्योंकि वो रिकॉग्नाइज्ड है, ठीक है, वो जानी मानी है, वो जाना माना है बेसिकली जो भी व्यक्ति है, ठीक है। सिमिलरली ये जो पार्टीज हैं ये रिकॉग्नाइज्ड Political Parties हैं, है कि नहीं? अरे क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अब बेसिकली अब बेसिकली नेशनल पार्टी या फिर रिकॉग्नाइज्ड पार्टी होने के लिए क्या क्राइटेरिया होता है? हम बोलते हैं ना कि इस एग्जाम को पास करने के लिए ये क्राइटेरिया है कि अगर आपके 94 95% से ज़्यादा आ रहे हैं तो आप जो है वो एलिजिबल हैं। सिमिलरली रिकॉग्नाइज पार्टीज के लिए क्या क्राइटेरिया होता है? सबसे पहला, यार ये समझने वाली चीज़ है, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, इसमें कोई भी फॉर्मूला नहीं लगा सकते हम, है कि नहीं? ग्रेट। अच्छा, जो पहला क्राइटेरिया है उसमें यार दो ऑप्शन हैं, हम देख सकते हैं। पहला, 6% वोट्स इन लोकसभा इलेक्शंस। तो बेसिकली जो पूरे कंट्री के, ठीक है, जो पूरे कंट्री के लेवल पर मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, उस बेसिस में, उस केस में आपको 6% वोट चाहिए इन लोकसभा इलेक्शंस, ठीक है। अगर मैं सेकंड पॉइंट की बात करता हूं, यानी कि और के आगे जो लिखा हुआ है उसकी बात करता हूं, तो बेसिकली या तो ये होना चाहिए या फिर 6% votes in assembly elections in 4 states, ठीक है। तो या तो पहला पॉइंट, अ, जो है वो, अ, बेशक कह सकते हैं कि मैच हो जाए, या फिर जो पहले ही पॉइंट में जो दूसरा ऑप्शन है 6% votes in assembly elections in 4 states, ठीक है, इन 4 स्टेट्स, ये पॉइंट जो है वो फुलफिल हो जाए, ठीक है। अब जो सेकंड पॉइंट है, जो सेकंड क्राइटेरिया है वो कुछ ऐसा है कि एटलीस्ट 4 सीट जीतनी पड़ेगी in Lok Sabha, win at least 4 seats in Lok Sabha, ठीक है। तो यहाँ पर ये मत समझना कि इन दोनों में से कोई भी एक लिख दे तो काम चल जाएगा, नहीं, या फिर इन दोनों में से कोई एक है तो काम चल जाएगा, नहीं। क्राइटेरिया फॉर रिकॉग्नाइज पार्टीज में यहाँ पर हम दो क्राइटेरिया देख सकते हैं। पहले क्राइटेरिया जो तुम देख रहे हो उसके अंदर तुम्हें एक ऑप्शन दिख रहा है कि या तो 6% वोट्स हो लोकसभा इलेक्शंस में, या जो बेसिकली पूरे कंट्री के लेवल पर हो रहे हैं, या फिर 6% वोट्स हो असेंबली इलेक्शंस में इन 4 स्टेट्स, ठीक है, इन 4 स्टेट्स। दूसरा पॉइंट कुछ इस प्रकार है कि win at least 4 seats in Lok Sabha. Option इन दोनों में नहीं है, ऑप्शन पहले पॉइंट में दो पॉइंट्स में है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। और 6% votes in assembly elections in 4 states और यहां पर विन एटलीस्ट 4 सीट्स है, इसमें भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब हम बात करने वाले हैं यार कुछ नेशनल पार्टीज की, और आगे हम और पार्टीज की भी बात करेंगे, ठीक है, कोई चिंता नहीं है। There are 7 national parties in India, okay, क्या बात है, आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, ये सारे जो हम शॉर्ट फॉर्म्स देख सकते हैं, इसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। ओह भैया क्या बात है। मैंने कहा पहले बात करते हैं AITC की, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की। यार ये जो सारे तुम पॉइंट्स देख रहे हो ना, ये सारे के सारे पॉइंट्स जो है वो फैक्ट्स हैं, ठीक है, ये डेटा है, इसमें एक्सप्लेन करने लायक कुछ भी नहीं है, फिर भी मैं तुमको बता रहा हूँ। पहली बात तो ये, launch in January 1988 under leadership of Mamata Banerjee, ठीक है, ये हम समझ सकते हैं। अच्छा, दूसरा, it was recognised as national party in 2016। अब हमने बात कर ली नेशनल पार्टी की, हमने बात की थी कि एक नेशनल पार्टी कैसे रिकॉग्नाइज की जाती है, एक नेशनल पार्टी का क्राइटेरिया क्या होता है, बेसिकली ये नहीं तो ये, ठीक है, ये तो हमने यहाँ पर देखी थी क्या फैसिलिटीज मिल रही होती है ये, ठीक है, great. So it was recognised as national party in 2016, okay, has been in power in Bengal since 2011, ठीक है, has been in power in Bengal since 2011 and it is the fourth largest party in Lok Sabha. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बहुजन समाज पार्टी की, बीएसपी की, ठीक है। It was formed in 1984 under the leadership of Kanshi Ram, ठीक है। Seeks to represent and secure power for the Bahujan Samaj which includes the Dalits, Adivasis and OBCs. तो हमने बात की थी ना कि पार्टीज के कुछ विजन होते हैं, पार्टी के कुछ बिलीव्स होते हैं। तो बहुजन समाज पार्टी ने क्या बोला, बेसिकली क्या है, क्या कहा जा रहा है, it seeks to represent and secure power for the Bahujan Samaj which includes the Dalits, Adivasis and OBCs, है कि नहीं, क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। और जो मेन बेस है वो यूपी में है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बीजेपी की, भारतीय जनता पार्टी की। It was found in 1980 by reviving the erstwhile Bharatiya Janata Sangh या फिर भारतीय जनसंघ, ठीक है, great. It wants to build a strong and modern India by drawing inspiration from India's ancient culture and values. तो बेसिकली क्या यहाँ पर किस तरीके का विजन है, ऐसा विजन है कि यार एक strong and modern India build करना है, किससे इंस्पिरेशन लेके, एंशिएंट इंडियन वैल्यूज से और एंशिएंट इंडियन कल्चर से जो है वो इंस्पिरेशन ड्रॉ करके, है कि नहीं, great. Its support base increase substantially in the 1990s। तो जो सपोर्ट बेस था वो बिल्कुल ऐसा सब्सटैंशियली, बिल्कुल ऐसा एक्सपोनेंशियली, बिल्कुल ऐसा तेजी से जो है वो नाइनटीन नाइन्टीज़ में ग्रो करने लगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, अब इसी हमारे बीजेपी की आगे बात कर रहे हैं। It came to power in 1998 as the leader of NDA, okay great, and emerged as the largest party in 2014, ठीक है, it emerged as the largest party in 2014। अच्छा, आगे बात करते हैं, बात करते हैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की, सीपीआई की, फाउंडेड इन 1964, है कि नहीं, ग्रेट, ओके, अमेजिंग, अमेजिंग। अच्छा, believes in Marxism, Leninism, supports socialism, secularism and democracy, ठीक है, ये बिलीफ है, हमने बात की थी हर एक पार्टी का कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ पॉलिसी होती है, कुछ ना कुछ बिलीफ होते हैं, ठीक है, ये बिलीफ है। अपोजेस इंपीरियलिज्म, जो यहाँ पर बेसिकली जो ब्रिटिशर्स कर रहे थे कि कॉलोनीज बना दी, ठीक है, इनके अगेंस्ट थे, एंड अगेंस्ट कम्युनलिज्म, ठीक है। Enjoys strong support in West Bengal, Kerala and Tripura, okay, and has been in power in West Bengal without a break for thirty years. देखो यार, जितनी भी चीज़ें मैं तुमको बता रहा हूँ ये आपकी बुक के अंदर दी हुई है, है कि नहीं। अब इसमें एक्सप्लेन करने लायक कुछ नहीं है क्योंकि तुम इतने स्मार्ट और समझदार हो कि जो यहाँ पर लिखा हुआ है तुम्हें अपने आप समझ में आ रहा है, ठीक है। बस दिक्कत ये है ना कि तुम्हें याद नहीं हो रहा है, याद दिक्कत करने दिक्कत याद करने की है, ठीक है। तो यार जब आप ये सारी पार्टीज़ के बारे में एक जगह पर लिख लोगे ना, ठीक है, और उसको कहीं तो भी पेस्ट कर दोगे या फिर चिपका दोगे या फिर अपने सामने कहीं रखोगे ना, तो आपको डेली बेसिस पे ना ये चीज़ें रिवाइज होती रहेंगी कि कौन सी पार्टी जो थी वो कब एस्टैब्लिश हुई थी, कब फॉर्म फॉर्म हुई थी, फिर क्या विजन था, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं बिलीव्स इन मार्क्सिज्म, लेनिनिज्म और किसके अगेंस्ट है, ये सारी चीज़ें ना आपको धीरे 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 जो है वो याद होने लगेंगी, ठीक है। अमेजिंग, ग्रेट। और सबसे पहले तो तुम जो जो पार्टी का बिलीफ है, जो वो सोच रहे हैं, उसके बारे में अगर समझोगे ना तो तुम्हें आसानी होगी बाद में डेटा को याद करने में, है कि नहीं? ग्रेट। अब बात करते हैं, यहाँ पर हमने बात की सीपीआई की, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की। यहाँ पर हम बात कर रहे होंगे communist party of India Marxist की, यानी कि सीपीआईएम, ठीक है। फाउंड इन 1964, ठीक है। Believes in Marxism, Leninism, secularism and democracy, यहाँ पर भी हमने वही देखा था, ठीक है। तुमको तुमको ये दोनों पार्टीज के बारे में याद करने में दिक्कत नहीं होगी। एक है CPI communist party of India और एक है communist party of India Marxist, ठीक है। Okay, it enjoys a strong support in West Bengal, Kerala and Tripura. Okay great. अब जैसे कि मैंने तुमको बोला यार कि ncert हमको पढ़नी है, तो ये सारी चीज़ें आपकी ncert के अंदर भी दी हुई है, तो हम बुक तो पढ़ ही रहे होंगे, लेकिन मैं तुमको यहाँ पर भी वो चीज़ एक्सप्लेन कर देता हूँ। ओके, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, अब हम बात करते हैं आईएनसी की, इंडियन नेशनल कांग्रेस की। Okay, it is one of the oldest party, ये हम सब लोग जानते हैं। Okay, it was formed in 1885। Alright, it played a dominant, ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, it played a dominant role in Indian politics at the national and state level for several decades after India's independence, ठीक है। तो एक बहुत ही डोमिनेंट रोल रहा है, ना ही सिर्फ नेशनल लेवल पर लेकिन स्टेट लेवल पर भी, ठीक है। Okay, amazing, great. It was a ruling party at the centre till 1977 and उसके बाद में 1980 से 1989, ठीक है, great. Largest party in 2004 Lok Sabha elections. Okay, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी की, एनसीपी की, ठीक है। Formed in 1999 following a split in the Congress party. Basically ये थी तो कांग्रेस पार्टी, लेकिन स्प्लिट हो गया, ठीक है, ये अलग हो गई। And it formed in 1999 following a split in the Congress party. Basically तो कांग्रेस पार्टी का ही, कांग्रेस पार्टी से ही ये स्प्लिट हो गई, ठीक है, great. It promotes democracy and Gandhi and secularism. Okay, and part of UPA since 2004। हमने देखा एक है एनडीए यार और दूसरा है यूपीए, ठीक है। अरे क्या बात है, इन दोनों के फुल फॉर्म्स क्या हैं, एनडीए और यूपीए के, ये आप पता करेंगे, और इन दोनों के अंदर कौन सी पार्टीज आ रही होती हैं ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बताएंगे, है कि नहीं? ग्रेट, मैंने तुमको हिंट दे दिया, यहाँ पर आइडिया भी दे दिया है। अब आपका जो ncert का टास्क है आज का वो यही है, है कि नहीं? क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अब बात करते हैं हम स्टेट पार्टीज की, ठीक है। अब हम थोड़ा सा स्टेट की तरफ आ जाते हैं। They are also known as regional parties. अब भाई साहब रिकॉग्नाइज पार्टीज और रीजनल पार्टीज में फर्क होता है, ठीक है। ये रीजनल पार्टीज हैं, हम रिकॉग्नाइज पार्टीज की बात नहीं कर रहे हैं, हम अभी रीजनल पार्टीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हम ये कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। Regional parties play a very important role in national politics. क्यों, अभी हमको समझ में आएगा। हमने पढ़ा था कोलिजन गवर्नमेंट के बारे में, हमने पढ़ा था कोलिशन गवर्नमेंट के बारे में, ठीक है। नो वन, ये थर्ड पॉइंट देखो, no one national party is able to secure on its own a majority in Lok Sabha. कोई भी पार्टी जो है वो मेजोरिटी वोट्स या फिर मेजोरिटी जो अपना आ, मैं कह सकता हूँ कि सीट्स हैं वो नहीं होल्ड कर पाती हैं, वो नहीं जीत पाती हैं, ठीक है। इसलिए हमने देखा था कि कोलिशन गवर्नमेंट बन रही होती है, है? इसलिए हमने देखा था कि कोलिशन गवर्नमेंट बन रही होती है। तो बेसिकली ये एक अलायंस होता है, ठीक है, ये एक अलायंस होता है। As a result the national parties are compelled to form alliances with state parties, ठीक है, ओके ग्रेट। तो बेसिकली यहाँ पर हम देख सकते हैं स्टेट पार्टीज का कितना इंपॉर्टेंस है। क्यों? क्योंकि कोई भी नेशनल पार्टी जो है वो ऐसे is not able to secure majority in Lok Sabha, ठीक है। तो अब यार भाई देश तो चलाना है आगे, गवर्नमेंट तो बनानी है, तो यार अलायंस फॉर्म किए जाते हैं किन के साथ में? स्टेट पार्टीज के साथ में। इसलिए यार स्टेट पार्टीज का बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है, है कि नहीं? Great. As a result the national parties are compelled to form alliances with state parties. Example क्या है यार? समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, ठीक है, अमेजिंग, ग्रेट, ऑलराइट। अब हम बात करने वाले हैं कि what are the challenges to political democracy. अभी हम चैलेंजेस टू डेमोक्रेसी की बात नहीं कर रहे हैं, हम चैलेंजेस टू political parties की बात कर रहे हैं। भाई साहब political parties बाहर से हम देख रहे हैं कि जो है वो कॉन्टेस्ट करती है इलेक्शंस को, इलेक्शंस में लड़ रही होती है, ठीक है, उसके रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं। लेकिन यार political party के अंदर क्या चल रहा है, political party के अंदर क्या चैलेंजेस हैं, ये हमें देखना पड़ता है, है कि नहीं? बाहर से तो हमें लगता है कि यार ये कंपनी बहुत ही प्रॉफिटेबल होगी, बहुत ही सही चल रही होगी, लेकिन अंदर ही अंदर उस कंपनी की क्या हालत है, कंपनी में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, वो सारी चीज़ें तो कंपनी के अंदर ही पता होती है। अच्छा ग्रेट। अभी हम बात करते हैं what are the challenges to political parties. Lack of internal democracy within parties. तो पार्टी के अंदर ही यार डेमोक्रेसी की कमी है, लैक है, ठीक है। चैलेंजेस ऑफ डायनेस्टिक सक्सेशन, जैसे कि हम देखते हैं कि बॉलीवुड के अंदर नेपोटिज्म है, बहुत ही कॉमन एग्जांपल, ठीक है, अभी सबको पता है नेपोटिज्म क्या होता है, है कि नहीं। सिमिलरली यार जो भी टॉप लेवल पर होते हैं, फिर जो भी लीडर्स होते हैं, व्हाट बेसिकली उनका क्या सोचना है, क्या मानना होता है कि यार उनका बेटा, उनका भतीजा, उनका भांजा जो है उसको ही जो टॉप लेवल वाली पोजीशन है वो मिल पाए, और ये सब हर जगह हम लोग देख रहे होते हैं, ठीक है। तो यार ये एक ये ऐसा होता है ना, इसमें क्या होता है कि फिर जो एक्चुअली जो डिजर्विंग कैंडिडेट होता है, फिर जो डिजर्विंग इंसान होता है, उसको सही रिप्रेजेंटेशन या फिर सही रिकॉग्निशन नहीं मिल पाता। क्यों? इस डायनेस्टिक सक्सेशन के कारण, ठीक है, इस डायनेस्टिक सक्सेशन के कारण। क्योंकि ऑफकोर्स प्रेफर क्या किया जाता है, फैमिली मेंबर्स को प्रेफर किया जाता है कि नहीं यार फैमिली मेंबर जो है वो इसके अंदर आ जाए, फिर फैमिली मेंबर को ये पोजीशन मिल पाए, ठीक है। तो इसमें जो असली एक्चुअल डिजर्विंग कैंडिडेट होता है उसको फिर अगेन जो है वो रिकग्निशन इतना नहीं मिल पाता। Money and muscle powers are used during elections. हम सबको ये चीज़ पता है यार कि पैसों का बड़ा इस्तेमाल किया जाता है और मसल पावर का बड़ा इस्तेमाल किया जाता है वोट्स कलेक्ट करने के लिए, ये वो, और ये चीज़ हम लोग सिर्फ रियल लाइफ में नहीं तो मूवीज़ में भी देख सकते हैं। क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अब उसके बाद में यार parties don't offer meaningful choices, ठीक है। आ, अब सीन क्या है ना, सीन ये है कि भाई कोई ना कोई Political party जो है उसको जीतना है, ठीक है। अब सब लोग जो हैं वो basically they are contesting in elections, the parties हैं जो वो लड़ रही हैं, तो यार एक मीनिंगफुल चॉइस नहीं मिल पाती है कि भाई कौन सी पार्टी को वोट दिया जाए, किस पार्टी के आ, कहने से फिर किस पार्टी के आइडिया से हमें एक्चुअली बेनिफिट होने वाला है। तो एक मीनिंगफुल चॉइस जो है वो नहीं मिल पा रही होती है, है कि नहीं? अरे क्या बात है, ग्रेट, अमेजिंग।
अब बात करते हैं how political parties can be reform. देखो यार ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन, ठीक है, और ये क्वेश्चन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। आपके यार यहाँ पर तीन चार पाँच पॉइंट्स है वो कवर हो जाते हैं इसके अंदर, है कि नहीं, जिससे आपका एक पाँच नंबर का जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल कंटेस्ट हो जाता है। आप एक बार बुक तो पढ़ेंगे ही सही, मैंने आपको बोल रखा है, लेकिन फिर भी यार ये क्वेश्चन जो होते हैं ना वो डायरेक्टली उठ के पूछे जा सकते हैं। ओके अमेजिंग, क्या बात है, great. How can political parties be reformed and suggestions that should be implemented, इन दोनों में फर्क है, ठीक है। सजेशंस वो जो हम दे रहे होंगे, जो हम देना चाहते हैं, ओके, और how can be political parties reform जो है ये कुछ स्टेप्स हैं जो कि ली गई हैं, है कि नहीं, great. Efforts made for reformation, efforts made for reformation और suggestions that should be implemented, इन दोनों में फर्क है। एफर्ट्स वो हैं जो कि लगा दिए जा चुके हैं, ठीक है, जिससे कि बदलाव लाए गए हैं, और सजेशंस जो कि हम दे रहे होंगे जो कि इंप्लीमेंट किए जाने चाहिए, ठीक है, ग्रेट। अब क्या है, The constitution was amended to prevent elected MLAs and MPs from changing parties. Basically अब ऐसा नहीं हो सकता कि यार पार्टी जीतने के बाद में खुद के पर्सनल बेनिफिट के लिए MLAs और MPs जो हैं वो, वो क्या कर रहे हैं, वो, अ, पार्टीज चेंज कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता। Okay great. The Supreme Court passed an order to reduce the influence of money and criminals. और इस पॉइंट को मुझे समझाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर अभी देख ही चुके हैं कि कैसे मनी और मसल पावर का कितना इन्फ्लुएंस होता है किसी भी पर्टिकुलर, खैर मैं क्या ही बोलूँ, है कि नहीं, क्या बात, amazing, great. The Election Commission passed an order making it necessary for political parties to hold their organizational elections and file their income tax returns. Basically कितना पैसा खर्च हो रहा है, कितना पैसा लग रहा है, कितना पैसा नहीं लग रहा है, कितना पैसा कहाँ पर लग रहा है, ये सारा का सारा जो डेटा है ना, आ, इसके लिए जो इनकम टैक्स रिटर्न्स है वो फाइल करने पड़ेंगे, ठीक है। क्योंकि ऐसा होता है ना कि यार बिल्कुल अंधाधुंध पैसे जो हैं वो स्पेंड किए जा रहे हैं, तो एक हिसाब किताब कहाँ है भाई साहब कि पैसा गया कहाँ, कहाँ लगाया गया, ठीक है, वो सारा का सारा जो रिकॉर्ड है, वो सारा का सारा जो रिकॉर्ड है वो अब रखना पड़ता है, है कि नहीं, क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अब हम क्या सजेशंस दे सकते हैं, what suggestions are there which should be implemented. A law should be made to regulate the internal affairs of political parties. भाई पार्टीज के बाहर पार्टीज, अ, जो है वो इलेक्शंस कॉन्टेस्ट करती हैं, जीत जाती हैं, लॉज बना रही होती हैं, गवर्नमेंट चला रही होती है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी के अंदर भी कुछ लॉज ऐसे बनाने चाहिए जो कि रेगुलेट कर पाए उनके इंटरनल अफेयर्स को, उनके आपस के मामलों को। ऐसा होता ना कि लोग आपस में लड़ने लग गए, जो उनका विजन है वो भूल के आपस में लड़ने लग गए, है कि नहीं। हमने बहुत बार देखा कि टीम, मान लो कि दो टीम्स खेल रही हैं, दो टीम्स खेल रही हैं और पहली टीम के जो प्लेयर्स हैं वो आपस में ही लड़ रहे हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को रेगुलेट करने के लिए भाई साहब कोई लॉ हो। और दूसरा, it should be mandatory for political parties to reserve minimum number of seats for women candidates. इसमें सब कुछ सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। तो इसी के साथ साथ हमारा political parties ये चैप्टर भी समाप्त हो चुका है। इस चैप्टर की ये जो स्लाइड्स है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रही होंगी, साथ ही साथ में आपको इस चैप्टर के One Page Notes यानी कि पूरा चैप्टर एक पेज में समअप किया गया है for your brief idea and knowledge. Mark my words, आप इसके बाद में ncert पढ़ रहे होंगे। क्यों? सिर्फ लेक्चर के भरोसे हम कभी भी नहीं बैठेंगे, ठीक है। जो हम देखते हैं उसके बाद जो हम पढ़ते हैं उससे एक बहुत ही तगड़ा इंपैक्ट हमारे ब्रेन पर पड़ता है। यार ये चैप्टर बड़ा ही आसान है, इस चैप्टर को वाइब लेके समझना, ठीक है, और रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझना है कि नहीं। ग्रेट, मैंने तुमको पूरा चैप्टर जो है एक्सप्लेन तो कर दिया है, अब आप थोड़े से इनपुट्स अपने साइड से डालेंगे, है कि नहीं। क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। तो इसी के साथ साथ if you haven't subscribed make sure that you do. Okay great, amazing. Jai Hind, Vande Mataram, enjoy करो यार। We'll meet the next one, till then good bye.